गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम हमारी इन्वायरमेंटल स्टडीज़ की सीरीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर आप लोग भी पी टेट और CTET का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो please subscribe our channel. Let us start. आज का जो हमारा चैप्टर है वो है parts of plants and their function. आज हम प्लांट्स के बारे में बात करेंगे, उनके फंक्शंस के बारे में बात करेंगे। क्लियर है जी? ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, मेनली वन और टू क्वेश्चंस आ जाते हैं इन्वायरमेंटल स्टडी के एग्ज़ाम में, मींस पेपर वन में आपका। ठीक है जी, तो अपने कंसेप्ट्स क्लियर कीजिए, ध्यान से समझिए इस चैप्टर को। Let us continue. सबसे पहले बात करेंगे पार्ट्स ऑफ प्लांट्स की, कि प्लांट्स के कौन-कौन से पार्ट्स हैं। देखिए जो पार्ट्स हैं ना, ये टू टाइप्स में डिवाइड होते हैं। एक होता है शूट सिस्टम, शूट सिस्टम, एक होता है रूट सिस्टम। दो कैटेगरीज में डिवाइड है, root system and shoot system. ठीक है जी। अब तो देखिए, ये तो जो नीचे वाला पार्ट है, मीन्स रूट वाला पार्ट है, सिर्फ यहाँ तक का, यहाँ तक का लाइन लगा देते हैं, इसको बोलते हैं रूट सिस्टम। क्या बोलते हैं? Root system. और जो रूट से ऊपर वाला ये पार्ट है, फ्लावर, स्टेम, फ्रूट, लीफ, इसको बोलते हैं हम शूट सिस्टम। क्या बोलते हैं हम? शूट सिस्टम। ठीक है जी। तो अब ये क्या क्लियर हो गया, पार्ट्स ऑफ प्लांट्स दो कैटेगरी में डिवाइड है, एक तो शूट सिस्टम, एक रूट सिस्टम। जो रूट सिस्टम है वो रूट वाले पार्ट को बोलते हैं ओनली, जो प्लांट्स जहाँ से बाइंड अप होना स्टार्ट होते हैं रूट से। रूट के ऊपर वाला जितना भी पार्ट है उसको बोलते हैं हम शूट सिस्टम, जिसमें आपकी स्टेम आ जाती है, फ्लावर्स आ जाते हैं, फ्रूट्स आ जाते हैं, लीफ आ जाते हैं। I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। अब इनके हम क्या है फंक्शंस के बारे में बात करेंगे। रूट सिस्टम का क्या फंक्शन है, स्टेम का क्या फंक्शन है, फ्लावर का क्या फंक्शन है, फ्रूट्स का क्या फंक्शन है, लीफ का क्या फंक्शन होता है। Clear? Let us start our functions. Functions of parts of plants. Plants के कौन-कौन से फंक्शन हैं, जो भी उनके पार्ट्स हैं। देखिए प्लांट्स के फंक्शन तो आपको पता ही होंगे, वो इसी में बाइंड अप हो जाएगा। ठीक है जी। सबसे पहले बात करेंगे रूट्स। रूट्स के क्या-क्या फंक्शंस हैं। ठीक है जी, ऐसे होती है रूट सोयल में। ठीक है, फिर प्लांट ऐसे स्टेम आ गई, यहाँ पे लीव्स, फ्लावर ऐसे। ठीक है जी।
तो जो ये रूट है ना, ये एंकर प्लांट इन ग्राउंड, ये ग्राउंड में होके प्लांट को क्या है, बाइंड करके रखती है सोइल से। क्या करती है, बाइंड करके रखती है सोइल से प्लांट को। ठीक है जी, फर्स्ट पॉइंट क्लियर है ना। ग्राउंड में होके ये बाइंड करके रखती है सोइल के साथ किसको, प्लांट को। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट क्या है, to absorb water and mineral from the soil. मिट्टी में क्या प्रेजेंट होता है, वाटर भी और मिनरल भी। ये क्या कर लेती हैं, रूट्स क्या करती हैं, अब्जॉर्ब कर लेती हैं। क्या करती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं उनको। ठीक है जी। तो फिर उसके बाद क्या है, ये अब्जॉर्ब करने के बाद देखिए, ये पानी को अब्जॉर्ब करने के बाद क्या है, उसको ट्रांसपोर्ट करती हैं ऊपर की तरफ। दो टिश्यूज़ होते हैं हमारे, एक तो जाइलम, एक होता है फिलोम। दो टिश्यूज़ हैं हमारे। ये क्या करते हैं, हेल्प करते हैं रूट से प्लांट्स तक पानी पहुँचाने का, मिनरल पहुँचाने का, अलग-अलग पार्ट्स तक। ये दोनों टिश्यूज़ क्लियर है जी। तो ये क्या करते हैं, जब वाटर अब्जॉर्ब कर लेते हैं, मिनरल अब्जॉर्ब कर लेते हैं सोयल से, तो with the help of phloem and xylem ये क्या है, ट्रांसपोर्ट करते हैं उनको। क्लियर। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है टू स्टोर द फूड. ये वाटर को स्टोर करते हैं। जैसे अभी बात की वाटर इनके पास है तो इसको स्टोर करके रखेंगे अपने पास, मिनरल्स को स्टोर करके रखेंगे। ठीक है जी। जो भी हम क्या है खाद डालते हैं, मैन्यूर डालते हैं, ये उनको भी क्या करती हैं, स्टोर करके रखती हैं। आई होप आपको तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। ठीक है जी। नेक्स्ट अगर हम बात करें फंक्शन ऑफ स्टेम, स्टेम के क्या क्या फंक्शन है, क्लियर, क्या क्या रोल है। ठीक है जी, स्टेम का। देखिए ये रूट्स थे, ये स्टेम है। ठीक है जी। यहाँ पे फ्लावर आ गए, यहाँ पे लीव्स वगैरह आ गए। ठीक है, ग्रीन कलर के होते हैं मेनली। स्टेम क्या करते हैं, support to the plant, leaves and flowers. Flower को, लीव्स को और ये पूरे प्लांट को क्या करता है, सपोर्ट करता है, अपने ऊपर बियर करता है, फ्रूट्स को भी। ठीक है जी। ये बियर सहने की, ये सहन सह सकता है, मीन्स अपने ऊपर किसी चीज़ को रख रहा है। ठीक है, सारा प्लांट इसी पे डिपेंड हो रहा है, हर चीज़ का अपना रोल है। ऐसे तो रूट भी सारे प्लांट को क्या है, अपने मीन्स सपोर्ट कर रहा है, बट अगर रूट तो है, अगर स्टेम ही नहीं बन रही ऊपर की तरफ, वो बढ़ ही नहीं रहा, तो जो लीव्स है, फ्रूट्स हैं, फ्लावर है, वो कहाँ पे रहेंगे, है ना, कहाँ पे वो अपना क्या है कवर करेंगे जगह या ग्रो करेंगे। ठीक है जी। सेकंड पॉइंट की बात करें, transport water and mineral between roots and leaves. जो स्टेम क्या है, मैंने अभी बात की थी पीछे, कि जाइलम टिश्यू एंड फिलोम, ठीक है, दो हैं। ये क्या करते हैं, वाटर से, वाटर और मिनरल सोयल से लेके ट्रांसपोर्ट करते हैं ऊपर की तरफ। बट ये प्रेजेंट कहाँ होते हैं, स्टेम में ही ना। तो स्टेम ही क्या है, हेल्प करेगी रूट से लीव्स तक या फ्लावर्स तक खाना पहुँचाने में। क्लियर है ना। तो ये क्या है, दोनों टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे, मीन्स स्टेम में, यही हेल्प करते हैं रूट से लीव्स तक या और फ्रूट्स तक लगा लीजिए या फिर फ्लावर्स तक ला लीजिए ट्रांसपोर्ट करने में वाटर को और मिनरल को। क्लियर। अब थर्ड पॉइंट की बात करते हैं, storage of nutrient like water and starch. ये अपने अंदर क्या है, स्टोर करके रख लेते हैं, जैसे रूट्स स्टोर करती थी वैसे ये, जैसे शुगर केन। शुगर केन किसको बोलते हैं, गन्ने को बोलते हैं। उसके अंदर क्या है, स्टार्च प्रेजेंट होती है ना, तो वो एक स्टेम है, आपने देखा होगा शुगर केन येलो कलर का होता है ऐसे, ठीक है जी, ऐसे ऐसे होता है, मीन्स बहुत लंबा। तो ये क्या है, इससे क्या बनती है, शुगर बनती है। तो ये क्या है, अपने अंदर शुगर को, स्टार्च को क्या करता है, स्टोर करके रखता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। ठीक है जी, एग्जाम्पल शुगर केन। तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, तीनों फंक्शंस क्लियर हो गए होंगे स्टेम के। नेक्स्ट अगर हम बात करें फंक्शंस ऑफ लीव, लीव्स के क्या क्या फंक्शंस हैं। पहला photosynthesis, to prepare their own food, to prepare their own food. जो प्लांट्स है वो अपना खाना खुद बनाते हैं, बट अगर लीव्स ही नहीं होंगे तो अपना खाना खुद कैसे बनाएँगे। ठीक है जी, तो ये क्या है, इनमें रिएक्शन लिख देते हैं। वेट, फोटोसिंथेसिस में क्या है, जो लीव्स होते हैं ना, ये ये ग्रीन कलर के होते हैं। क्या प्रेजेंट होता है इनमें, क्लोरोफिल। क्या प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल, जिसकी वजह से लीव्स का कलर क्या होता है, ग्रीन। ठीक है जी, तो ये क्या करते हैं, ग्रीन कलर के होते हैं। ये क्या है, ईजिली गैसेस एक्सचेंज करते हैं। देखिए ये स्टोमेटा दिखाया हुआ है, ये हमें दिखता नहीं है लीव्स के ऊपर, but with the help of microscope हम देख सकते हैं। ये देखिए ओपन पोर्स की तरह है, इसमें से गैसेस एक्सचेंज होती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जाती है और ऑक्सीजन बाहर जाती है। ठीक है जी, ये स्टोमेटा है। तो ये क्या करते हैं, लीव्स अपना खाना बनाते हैं। देखिए कैसे, रिएक्शन लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, मीन्स फोटोसिंथेसिस की जो रिएक्शन है, six carbon dioxide, six water के molecules in the presence of sunlight क्या बनाते हैं? अपना ग्लूकोज, अपना food C six H twelve O six glucose plus oxygen gas. ठीक है जी, C six H twelve O six अपना फूड बना लेते हैं। यही होता है ना फोटोसिंथेसिस, प्लांट्स अपना फूड बना लेते हैं और ऑक्सीजन जिसे हम यूज़ करते हैं, ह्यूमंस यूज़ करते हैं, एनिमल्स यूज़ करते हैं ब्रीथ करने के लिए। क्लियर है जी, ये रिएक्शन है आपकी फोटोसिंथेसिस है। सनलाइट और क्लोरोफिल भी होना चाहिए, यहाँ पे आप लिख सकते हो क्लोरोफिल, क्योंकि जिसके पास क्लोरोफिल नहीं है, जैसे मशरूम, मशरूम का आपने प्लांट देखा होगा वो वाइट कलर का होता है। मशरूम, मशरूम किस कलर का होता है? वाइट कलर का। तो वो अपना खाना खुद नहीं बना सकता, वो अपना खाना किससे लेता है? डेड एंड डिकेइंग एनिमल से। मीन्स जो डेड एंड डिकेइंग पार्ट होता है सोइल में, उससे क्या अपना खाना लेते हैं। ठीक है जी, वाइट कलर का होता है क्योंकि क्लोरोफिल नहीं प्रेजेंट होता, वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते। बट जिनके पास ग्रीन कलर का क्लोरोफिल प्रेजेंट है, सनलाइट प्रेजेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड है, वो अपना खाना खुद बना सकते हैं। That is glucose C six H twelve O six. I hope आपको क्लियर है ये first reaction. Next second point की बात करते हैं, transpiration. Wait just a second, transpiration, transpiration का मीनिंग क्या है? देखिए ट्रांसपीरेशन का मीनिंग है अगर प्लांट्स के पास या फिर लीव्स के पास एक्सेस में वाटर है, वाटर क्या है, एक्सेस में है, तो ये अपना वाटर क्या है, रिलीज कर देते हैं। किस में से? स्टोमेटा में से। ट्रांसपीरेशन का मतलब है अगर वाटर एक्सेस में है प्लांट्स के पास तो वो अपना वाटर क्या है, रिलीज कर देते हैं एटमॉस्फेयर में, जिसको हम बोलते हैं ट्रांसपीरेशन प्रोसेस। स्टोमेटा की हेल्प से ये अपना वाटर क्या है, रिलीज कर देते हैं। क्लियर? सेकंड पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। ये इंपॉर्टेंट है ट्रांसपीरेशन टर्म कि removal of excess of water from the leaves of the plant that is known as transpiration. उसको ट्रांसपीरेशन कहा जाता है जब एक्सेस वाटर रिलीज करते हैं। ये ये वाटर साइकिल में भी हेल्प करता है। क्लियर? नेक्स्ट अगर हम बात करें हमारे थर्ड पॉइंट की, दैट इज रेस्पिरेशन। अब रेस्पिरेशन का क्या मतलब है? रेस्पिरेशन का मतलब है सांस लेना। जैसे ह्यूमंस तो ओ टू टेक इन करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, बाहर छोड़ते हैं। बट जो हमारे प्लांट्स हैं या लीव्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड टेक इन करते हैं, अंदर की तरफ लेते हैं, ठीक है जी, ऑक्सीजन रिमूव करते हैं। ये जो रिएक्शन है मैंने इसीलिए अभी तक इरेज नहीं की, ऐसे लगा लीजिए। देखिए यहाँ पे क्या दिखाया हुआ है, सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं ना अपना फूड बनाने के लिए, बट ऑक्सीजन क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। तो जो प्लांट है वो सांस कैसे लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर ले लेते हैं और ऑक्सीजन क्या है, बाहर छोड़ देते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट सर्कल है, वेट मैं आपको बताती हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट सर्कल है। अगर ये ना हो तो ह्यूमन बीइंग क्या है, सर्वाइव ही नहीं कर सकते। क्लियर? जैसे कि अगर मैं बताऊं, जस्ट अ मिनट, मान लीजिए ये लीव्स हैं, अगर ये ऑक्सीजन ना छोड़ते, ठीक है, तो जो ये ह्यूमन है, मान लीजिए ये ह्यूमन है, ये ऑक्सीजन कैसे लेता? फिर जो ये कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, ये लीव्स ले ना लेते तो तो ये सर्कल बना हुआ है, तो कैसे हमारा इन्वायरमेंट का बैलेंस ही नहीं होता गैसेस का। क्या है, जो गैसेस हैं, जो बैलेंस वो नहीं हो पाती, ठीक है। इन्हीं गैसेस को बैलेंस करने के लिए देखिए भगवान ने कितनी अच्छी चीज़ बनाई है कि लीव्स ऑक्सीजन छोड़ रहे हैं, जो कौन ले रहा है, ह्यूमन ले रहा है, ह्यूमन कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज कर रहा है, जो कौन ले रहा है, प्लांट्स ले रहे हैं, ठीक है जी। ये एक सर्कल है, इसीलिए एक आज की हमारी वीडियो का मैसेज, ग्रो मोर प्लांट्स, जितना हो सके प्लांट्स ग्रो कीजिए, अपने घरों में लगाइए। क्लियर है जी, ग्रो मोर प्लांट्स आज का हमारे टॉपिक का एक मैसेज लगा लीजिए। इस सर्कल के बिना हमारी लाइफ पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है जी। अदर प्लैनेट्स पे भी क्यों नहीं रह पा रहे, क्योंकि ऑक्सीजन प्रॉपर अमाउंट में प्रेजेंट नहीं है, वाटर नहीं है, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करते हैं फंक्शन ऑफ फ्लावर्स। फ्लावर्स के क्या-क्या फंक्शन है। हेल्पफुल फॉर रिप्रोडक्शन, जो प्लांट्स हैं वो रिप्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। देखिए इनके बीच में आपने देखा होगा सीड्स होते हैं, ठीक है जी, सीड्स होते हैं ऐसे लगे होते हैं। ये तो जो रोज़ है ये तो with the help of stem भी ग्रो कर जाता है। अगर आप रोज़ के प्लांट की स्टेम लगा देते हो तो वहाँ पे क्या है, रोज़ का प्लांट ग्रो हो जाता है। बट कुछ फ्लावर के बीच में सीड्स होते हैं, ठीक है जी, जो रिप्रोड्यूस करते हैं। इनमें फीमेल पार्ट भी होता है और मेल पार्ट भी होता है। अट्रैक्ट द पॉलिनेटर्स, ये पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि बीज, मधुमक्खियों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। फॉर वो क्या है, इनसे रस ले लेती हैं, नेक्टर ले लेती हैं, ठीक है जी, जिससे क्या है वो शहद बनाती हैं, ठीक है, हनी बनाती हैं बीज, फ्लावर से ही लेती हैं ना, ठीक है। क्लियर। नेक्स्ट थर्ड बात करें, flower is use to make seeds. अभी बात की सीड्स बनाने में काम आते हैं, इनसे क्या है न्यू न्यू प्लांट्स ग्रो होते हैं, ठीक है जी। कोई भी ले लीजिए, सनफ्लावर ले लीजिए, कोई भी फ्लावर है, वो क्या है उनके जो सीड्स हैं वो न्यू प्लांट्स फॉर्म करते हैं। जैसे रोज़ की तो हमने स्टेम की बात कर ली कि इसके स्टेम लगा दीजिए, बट कुछ होते हैं जो सीड्स के बेसिस पे ग्रो होते हैं, ठीक है जी।
अब आपको आई होप फंक्शंस तीनों समझ आ गए होंगे फ्लावर्स के। नेक्स्ट हम बात करते हैं functions of function of parts of flower. पहले आप फ्लावर्स के जो पार्ट्स हैं वो देख लीजिए, जैसे ये पेटल, पेटल का मतलब क्या होता है, पत्तियाँ, ठीक है जी, ये जैसे पत्तियाँ हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये पिस्टल के टू पार्ट्स होते हैं, क्लियर। मीन्स ऐसे लगा लीजिए स्टिग्मा एंड स्टाइल। ये ऊपर वाली जो लेयर होती है इसको स्टिग्मा बोलते हैं, इससे नीचे वाले को स्टाइल। एक मिनट, हाँ जी। And next is ovary, oval, इनको सेपल्स, जो कली खिलती है ना ऐसे बंद होता है पहले, ऐसे फ्लावर ऐसे बंद होता है ना ऐसे, इसको सेपल्स बोलते हैं। इसके नीचे जो होती है उसको स्टेम बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो ये स्टेमन है, इसके भी टू पार्ट्स हैं, एंथर एंड फिलामेंट। अभी इनके बारे में जो फंक्शंस हैं वो रीड करेंगे। देखिए पेटल्स हमेशा लार्ज होते हैं, कलर होते हैं, ये अट्रैक्ट करते हैं इंसेक्ट्स में। पीछे हमने फंक्शंस में बात की, ये पोलिनेटर्स को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, पोलिनेटर्स को, वेट, पोलिनेटर्स को, जैसे बीज, मधुमक्खियों को, ठीक है, अट्रैक्ट करते हैं। यहाँ पे भी वही लिखा हुआ है। Protect the flower while in bud. Sepal क्या होता है अभी बताया, ऐसे बड होता है, ठीक है जी, जिसको, जिसमें क्या है ये प्रोटेक्ट करते हैं फ्लावर को, मीन्स खिलने से पहले जो उसका बड कली बनती है, हिंदी में बात करें तो कली बोल देते हैं इसको, ठीक है जी। नेक्स्ट पेटियोल्स या फिर स्टॉक, थोड़ा यहाँ पे इरेज कर दें, आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है जी। वेट, यस। नेक्स्ट क्या है, पेटियोल या फिर stalk, supports the flower to make it easily seen by insects to be able to withstand wind. ये क्या है, हवा को कह, कहते हैं ऐसे स्टैंड करते हैं, सपोर्ट करते हैं, सो that इनको ईजिली क्या है, फ्लावर्स क्या है देख सकें। ये जो स्टॉक होती है ना, स्टेम लगा लीजिए इसको, स्टॉक बोल लीजिए, ये ऐसे स्टैंड करते हैं फ्लावर्स को सो that वो क्या है ईजिली देख सके, सपोर्ट करते हैं ये फ्लावर को खड़े होने में। Produce nectar to attract insects, हमने बात कर ली, बीज नेक्टर रस लेती हैं फिर हनी बना लेती हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट स्टेमन क्या है, stamen is the male reproductive part of flower made of anther and filament. ये क्या है, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है जी, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। नेक्स्ट एंथर क्या होता है, पोलन सेक्स होता है जिसमें पोलन ग्रेन्स फॉर्म होते हैं। ये देखिए पोलन ग्रेन्स फॉर्म हो रहे हैं, वेट कलर चेंज कर लूँ, ये देखिए पोलन ग्रेन फॉर्म हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है जी। नेक्स्ट जो फिलामेंट होता है इसका क्या काम है, इसको सपोर्ट करना, हमारे एंथर को क्या करना, सपोर्ट करना, क्लियर। जो कार्पेल होते हैं ये क्या होते हैं, female reproductive part, stigma, style, ovary. ये जो पिस्टल है ना, ये ये क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है जी। नेक्स्ट स्टिग्मा क्या होता है? स्टिकी सरफेस होता है ओवेरी के ऊपर। ये जो स्टिग्मा है ये ओवेरी के ऊपर क्या है? सर स्टिकी होता है, चिपकने वाला होता है। स्टाइल इन दोनों को लिंक करवाने के लिए। वेट, देखिए अब ये तो फीमेल पार्ट हो गया। स्टाइल क्या है? जो ओवेरी और स्टिग्मा को आपस में जोड़ रही है। स्टिग्मा एक स्टिकी सरफेस होता है, चिपकने वाला सरफेस होता है, ठीक है जी। ओवेरी क्या है? जहाँ पे क्या है, ओवल्स अंडे बनते हैं, मींस फ्लावर रिप्रोड्यूस होना शुरू होता है न्यू। ये क्या है? सीड्स को जर्मिनेट करते हैं, फर्टिलाइज करते हैं किसको? सीड्स को। मैंने कहा ना ये रिप्रोडक्शन के काम आते हैं, फीमेल पार्ट है, मेल पार्ट है, तो सीड्स कहाँ पे होते हैं? ओवल में। क्लियर है? आई होप आपको सारे फंक्शंस क्लियर हो गए होंगे। पेटल्स इन अट्रैक्ट करने के लिए इंसेक्ट्स को, बीज को, फिर एक तो मेल पार्ट होता है, एक फीमेल पार्ट होता है। मेल पार्ट कौन से हो गए? Anther and filament. फिलामेंट क्या होता है? एंथर को सपोर्ट करता है। एंथर पोलन ग्रेन्स होते हैं। पिस्टल में चार आगे female stigma, style, ovary, ovule. Ovule में सीड्स होते हैं, ओवेरी उसी की आउटर लेयरिंग बोल दीजिए, ठीक है जी, जिसमें ओवल होता है। क्लियर है? ओवेरी को किससे, स्टिग्मा से कौन जोड़ता है? स्टाइल। स्टिग, स्टिग्मा क्या होता है? एक स्टिकी सरफेस होता है। स्टेम बोल दीजिए, स्टाक होता है। ये क्या सपोर्ट करता है फ्लावर को, सो दैट इंसेक्ट इसे क्या है देख सकें। क्लियर है? सेपल क्या था? बड है, जिसमें से क्या है एक फ्लावर बनता है, एक कली है। क्लियर है जी आपको functions. Next, functions of fruits. हम जो फ्रूट्स लेते हैं उनके क्या क्या फंक्शंस हैं। फ्रूट्स प्रोटेक्ट द सीड्स. अब इसकी क्या बात है, देखिए ऐसे होता है ना हमारा एप्पल लगा लीजिए ऐसे, ठीक है। जब इसको कट करते हैं एप्पल को, ये से दो पार्ट बन जाते हैं ना, तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है? सीड, ठीक है जी। कोई भी फ्रूट ले लीजिए, उसके सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है? सीड प्रेजेंट होता है। तो जो ये फ्रूट्स हैं ये क्या है, प्रोटेक्ट करते हैं किसको? सीड्स को। क्लियर। फ्रूट्स अट्रैक्ट करते हैं बर्ड्स को, इंसेक्ट्स को। आपने देखे होंगे स्पैरोज, चिड़ियाँ लगा लीजिए, ठीक है जी, कोई भी छोटे मोटे इंसेक्ट्स लगा लीजिए, स्क्विरल लगा लीजिए, गहला गिलहरी बोल देते हैं, वो क्या है फ्रूट्स की तरफ भागी जाती हैं, उनको फूड मिलता है, खाना मिलता है उनको, ठीक है, फ्रूट्स में से। क्योंकि फ्रूट्स क्या है, क्या स्टोर करते हैं ये फ्रूट्स, क्या है स्टोर करते हैं ना अपने अंदर किसको, फ्रूट, हमारे फूड को ला लीजिए, स्टार्च को लगा लीजिए, ठीक है, जिसको हम खा पाते हैं, ये अपने अंदर क्या है फूड स्टोर करते हैं जो फ्रूट्स होते हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर थर्ड पॉइंट की बात करें, वेट, जो मैनी फ्रूट्स हैं वो प्रमोट होते हैं विद विंड डिस्पर्सल। अब विंड डिस्पर्सल क्या है, देखिए हवा से डिस्पर्स होना, हो जाना, एक जगह से दूसरी जगह मूव करना with the help of wind, हवा की हेल्प से, उसको क्या बोलते हैं, विंड डिस्पर्सल। देखिए जो सीड्स होते हैं ना, वो क्या है, एक जगह से दूसरी जगह या तो लेके जाए जाते हैं या कुछ एजेंट्स होते हैं जैसे विंड, इंसेक्ट्स, ये कुछ एजेंट्स होते हैं जो क्या है सीड्स की सप्लाई करते हैं एक जगह से दूसरी जगह। वैसे बहुत सारे फ्रूट्स हैं जो क्या है विंड डिस्पर्सल को क्या है प्रमोट करते हैं कि हवा के साथ, जैसे कोकोनट, कोकोनट वैसे तो ये वाटर से जाता है बट जैसे ये नीचे गिरता है, ठीक है जी, वैसे ही क्या ये मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह, ये क्या है वाटर से डिस्पर्स होता है। सिमिलरली कुछ ऐसे हैं जो विंड से डिस्पर्स होंगे, वो आपने आ, कोई वो नहीं होता जैसे, बट वो that is not a fruit, वैसे एग्जांपल ले रही हूँ, जो वाइट कलर के हम बोलते हैं ना, हेयर्स की तरह होते हैं, हेरी हेरी वैसे ही उड़ते रहते हैं, वाइट कलर के आपने देखे होंगे। That is also by wind dispersal, जो हवा की वजह से एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं और जहाँ पे गिर जाते हैं वहाँ पे क्या है फॉर्म क्या हो जाता है, एक छोटा प्लांट फॉर्म हो जाता है, ठीक है जी। सिमिलरली जो फ्रूट्स हैं वो भी किसको डिस्पर्स करते हैं, विंड डिस्पर्सल की हेल्प से एक जगह से दूसरी जगह क्या है मूव करते हैं, ईजिली क्या है सीड्स क्या है वहाँ तक पहुँच पाते हैं। आई होप आपको सभी पार्ट्स के जो प्लांट्स के पार्ट्स किए हैं हमने, stem, root, fruits, flowers, flowers के पार्ट्स के आगे फंक्शन आपको सभी क्लियर हो चुके हैं। सिमिलरली इनके यूजेस हैं, आपको क्लियर ही हो गए होंगे साथ में कि हर प्लांट का क्या यूज़ है, मीन्स पार्ट का कहाँ पे हम क्या है मेडिसिन्स बनती हैं आपको पता होगा, ठीक है जी। जैसे तुलसी का प्लांट लगा लीजिए, मेडिसिन बनती है तुलसी के प्लांट की, ठीक है जी, नीम के प्लांट की। तो ये क्या है प्लांट्स की क्या है हमें साथ साथ यूजेस भी पता है। अब तुलसी के प्लांट्स के अब लीव्स, लीव्स हो गया, ठीक है जी। अगर स्टेम की बात करें, ठीक है, जैसे अब रोज़ की स्टेम को क्या हम जहाँ पे लगा देंगे वहीं पे क्या है ग्रो हो जाएगा। दालचीनी आपने घर पे ली होगी, वो भी क्या है एक स्टेम होती है, ठीक है जी। फ्रूट्स हम घर पे लेते ही हैं जिसमें क्या है एनर्जी होती है। तो इससे फंक्शन के साथ साथ आपके यूजेस भी क्लियर हो चुके हैं, ठीक है जी। आपके हर पार्ट का फंक्शन क्लियर हो चुका है, कितने पार्ट्स हैं, कौन से फंक्शन है, उनकी एग्जांपल्स दे दी हैं, उनके सिमिलरली आपके यूजेस हो गए हैं। Thank you so much. अगर आपका कंसेप्ट क्लियर हो चुका हो, please like the video, comments and share कीजिए, सो that मुझे भी पता चले कि आपको क्या है वीडियो समझ आ रही है। Thank you.